Hello friends, I am Sumitra and welcome to TET Manthan. तो डिस्कस करेंगे EVs की कंप्लीट Ncert को रिवाइज करेंगे हम लोग। जैसा कि मैंने डिस्कस किया था आप लोगों के साथ में जो फाइव मिस्टेक्स वाली वीडियो है, Ctet की स्ट्रेटजी वाली वीडियो है, उसमें कि मैं सभी सब्जेक्ट्स की एक एक रिवीजन सेशन लेंगे अभी, महा रिवीजन जिसको कहेंगे हम लोग, कि एक या दो वीडियो में पूरी Ncert आप लोगों के साथ में रिवाइज करेंगे हम लोग, ठीक है। आज एक वीडियो, फर्स्ट वीडियो है ये, इससे आगे एक मैक्सिमम वीडियो और आएगी और आपकी कंप्लीट Ncert जो है वो रिवीजन हो जाएगा आपका, ठीक है। कुछ कुछ बीच में क्वेश्चंस को देखेंगे इनसे आए हुए, तो फटाफट से अपने सभी फ्रेंड्स के साथ में इस वीडियो को शेयर कर देना, लाइक कर देना। मैं अपना काम कर रही हूँ, आप लोग अपना काम बिना कहे कर देना, ठीक है। देखो फर्स्ट हम देखते हैं, ये क्वेश्चन आपका आया वो क्वेश्चन है Ncert में, I am a silk worm. Silk worm के बारे में यानी रेशम के कीड़े के बारे में बात की जा रही है यहाँ पे। वो क्या कहता है कि वो अपनी फीमेल वॉर्म को जो है ना वो बहुत किलोमीटर्स से पहचान लेता है उसकी स्मेल से। अब आपसे पूछा जाए क्वेश्चन, ऐसा कौन सा कीड़ा है जो अपनी फीमेल वॉर्म को आ, स्मेल से पहचान लेता है बहुत दूर से, तो आप किसका नाम लेंगे? रेशम का कीड़ा यानी कि सिल्क वॉर्म का। ऑप्शंस में से आप फटाफट से पहचान लेंगे, थोड़ा तेज़ी से चलेंगे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन हो पाए। डॉग्स के बारे में बात की गई है, याद रखेंगे जैसे फिल्मों में डायलॉग होता था ना कि क्या इलाका कुत्तों का होता है शेरों का नहीं, वो वाली कहानी है। डॉग्स जो होते हैं वो अपने एरिया को मार्क करके रखते हैं कि भाई ये इन डॉग्स का एरिया है, ये उन डॉग्स का एरिया है, ठीक है। तो अगर कोई बाहर का डॉग एक किसी और एरिया के डॉग में आता है तो वो किस तरीके से पहचान लेते हैं उसको, उसकी यूरिन और उसकी पॉटी के स्मेल से पहचान लेते हैं। आपने देखा होगा ना डॉग्स कुछ सूंघते घूमते रहते हैं, तो अगर कोई बाहर का डॉग उनके एरिया में आता है तो वो उसको किससे पहचानते हैं, उसके यूरिन और पॉटी की स्मेल से पहचान लेते हैं कि हमारे एरिया का जो डॉग कुत्ता है वो नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं एंट्स के बारे में यहाँ पे बात कर रहे हैं कि many years ago scientist found out that as the ant moves they leave a smell on the ground, the other ant follow the smell to the find the way. आपने देखा होगा चींटियाँ भी हमेशा ऐसे ऐसे लाइन में चलती रहती हैं, तो इसका मतलब यहाँ पे एक चीज़ बोली है कि लोग ग्रुप में रहते हैं और एंट जो होती है वो ज़मीन पे कुछ गंध छोड़ती है जिससे कि बाकी चींटियाँ उसको फॉलो करती हैं। अगर आप बीच में कुछ ऐसे हर्डल रख देंगे इनके तो इनकी जो एक कतार है वो एकदम से टूट जाती है। तो ऐसे ग्रुप में रहने वाले कुछ और इंसेक्ट्स के नाम भी पूछे जा सकते हैं। तो एक ततैया है जैसे कि, है ना, आ, वो आपका ग्रुप में रहता है। दीमक है जो ग्रुप में रहती है। तो ये कुछ इस तरीके के क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं, Ncert में पूछे भी गए हैं। मॉस्किटो के बारे में भी सेम चीज़ बोली गई, मच्छर है भाई, आप कहीं भी बैठे रहते हो पहचान लेते हैं ना, आके काट देते हैं। कैसे पहचानते हैं, ये स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन बहुत आते हैं Ncert में। तीन चार स्टेटमेंट होगी मॉस्किटो के बारे में और आपको फाइंड आउट करनी होगी सही और गलत वाली बात, ठीक है। Mosquito can find out by the smell of your body, आपकी बॉडी स्मेल से, आपके शरीर की गंध से आपको पहचान लेते हैं। दूसरा आपका, they also find you by the smell of sole of your feet and heart heat of your body. आपकी जो बॉडी की एक जो हीट होती है, गर्मी होती है, उससे पहचानते हैं मॉस्किटो आपको कि कहाँ पर हो आप, या फिर आपका जो पैर के तलवे होते हैं, सोल ऑफ the feet होती है, वहाँ से पहचान लेते हैं आपको कि आप कहाँ पर है, मतलब, ठीक है, और वो आपको काट लेते हैं आकर के। तो आज इस रहस्य से पर्दा उठ चुका है कि मच्छर आपको कैसे ढूंढते हैं, ठीक है। बर्ड्स के बारे में ये आया हुआ क्वेश्चन है, ये भी आपका Most of the bird have their eye on the either side of the head, मतलब कि जो इनका सिर होता है उनके साइड्स में इसकी जो आंखें होती है बर्ड्स की, ठीक है, their eyes can focus on the two different things at a time, मतलब कि दो अलग अलग चीज़ों पर एक ही टाइम पे वो जो है देख सकते हैं। भाई यहाँ यहाँ अगर आपकी आंख होगी तो एक टाइम पे आप दोनों जगह देख पाओगे ना, ठीक है। When they look straight ahead both their eyes focus on the same object, और अगर वो सामने देखते हैं तो उनकी दोनों आईज जो है वो सेम ऑब्जेक्ट पे फोकस कर पाती है। ये कुछ स्टेटमेंट्स है बर्ड्स के बारे में, ठीक है। दूसरी बात, एक आया हुआ क्वेश्चन ये है कि बर्ड्स जो होते हैं वो अपनी गर्दन बहुत ज़्यादा क्यों घुमाते हैं? क्यों घुमाते हैं? क्योंकि उनकी जो आईज होती हैं, जो उनकी पुतलियां होती हैं वो फिक्स होती हैं, वो घूम नहीं सकती है। जैसे हमारी आईज जो है यहाँ से आप देखेंगे थोड़ा सा यहाँ तक घूम जाएगी, यहाँ गर्दन सीधी रखने पर भी, लेकिन उनकी आईज जो होती है, मतलब उनकी जो पुतलियाँ होती है वो नहीं घूम सकती है, इसलिए उनको अगर लेफ्ट राइट कहीं भी देखना होगा तो उनको सीधा अपनी गर्दन को घुमाना पड़ेगा। तो आपका आंसर क्या रहेगा? बर्ड्स अपनी गर्दन क्यों घुमाते हैं? क्योंकि उनकी जो आईज होती हैं वो फिक्स होती हैं, मूव नहीं कर सकती उनकी आईज, इसलिए उनके अपनी गर्दन को हिलाना पड़ता है, ठीक है। आया हुआ क्वेश्चन है ये भी आपका। नेक्स्ट देखते हैं, some birds like kite, eagle, vulture can see four times as far as we can, मतलब कि ये तीन ऐसे पक्षी हैं आपके, बर्ड्स हैं, जो कि चार गुना ज़्यादा देख सकते हैं हम लोगों से, ठीक है। कोई चीज़ आपको दो मीटर से दिखाई देगी तो इनको आठ मीटर से दिखाई दे जाएगी, ठीक है। ये वाली कहानी है। ये भी क्वेश्चन आया हुआ है, यहाँ पे तीन तीन पक्षियों का ग्रुप होगा आपके पास में और सही आंसर निकालना होगा कि कौन से ऐसा ग्रुप है जो चार टाइम्स हमसे ज़्यादा देख सकते हैं। तो काइट्स, ईगल और वल्चर, ये तीनों आपका रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं क्या है। These birds can see things from a distance of eight metres that we can see from a distance of two metre, जैसा कि मैंने बताया आपको, ठीक है। उसके बाद animals can not see as many colours as we can. Animals जो हैं वो बहुत सारे कलर्स नहीं देख सकते जितने कलर्स हम लोग देख लेते हैं। भाई ये लाइट पिंक, ये डार्क पिंक, ये लाइट ग्रीन, ये डार्क ग्रीन, वो लोग नहीं देख सकते। It is believed that animal that are awake in the day time can see some colours. ये बिलीव किया जाता है कि जो एनिमल्स दिन में जागते हैं उनको फिर भी कुछ कलर्स दिखाई देते हैं, बट जो एनिमल्स जो है आपके रात को जागते हैं उनको कुछ भी कलर्स दिखाई नहीं देते। उनको क्या दिखाई देता है? ब्लैक एंड वाइट दिखाई देता है। तो अगर आपसे पूछ लिया जाए कि उल्लू को कोई कलर दिखाई देते हैं नहीं देते हैं, तो भाई नहीं दिखाई देते हैं। उनको क्या दिखाई देता है? ब्लैक एंड वाइट दिखाई देती हैं सारी चीज़ें, ठीक है, जो रात में जागते हैं उन एनिमल्स को। नेक्स्ट है आपका sleeping time of some animals. यहाँ पे एनसीईआरटी में मेंशन किया हुआ है कि कुछ एनिमल्स का स्लीपिंग टाइम क्या रहता है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें छिपकली की, तो वो पूरे विंटर सीजन में जो है एक हाइबरनेशन पीरियड में रहती है, वो पूरे विंटर सीजन में गायब रहती है, ठीक है। नेक्स्ट बात करें अगर हम काउ की, तो अराउंड फोर आवर्स तक यानी चार घंटे उसकी नींद होती है। उसके बाद में जिराफ है तो दो घंटे की, ठीक है। पाइथन है तो उसकी आपकी अट्ठारह घंटे की, और आपकी कैट है उसकी बारह घंटे की नींद रहती है। आप उसको याद रख सकते हैं, ठीक है, बाई चांस अगर पूछ लिया जाए तो। एक चीज़ और आपकी एनसीईआरटी में दी हुई है ये वाली इसको देख लेते हैं। यहाँ पे 24 घंटे की ये घड़ी दी हुई है, ठीक है, दो दो घंटे का ये एक आपका ये वाला चीज़ है, इसमें दो घंटे एक में मेंशन है, मतलब कि 24 घंटे की है। तो, तो अगर ये बात पूछा जाए कि ये आपको दे दिया जाए, ठीक है, और ये पूछा जाए कि ये जो छिपकली है अगर इसका आपको सोने का टाइम दिखाया जाए तो इसको पूरे को कितने को आपको ऐसे शेडेड करना पड़ेगा, तो आपका आंसर क्या रहेगा भाई, पूरे को ही कलर करना पड़ेगा, क्योंकि छिपकली हम मानते हैं कि पूरे विंटर सीजन में सोई रहती है, ठीक है। इसके अलावा अगर पूछ लिया जाए गाय का, तो यहाँ देखेंगे आप दो और दो चार, यानी कि चार घंटे गाय का सोने का वो रहता है आपका चौबीस घंटे में। यहाँ पे अजगर के बारे में पूछ लिया जाए, अभी मैंने डिस्कस किया दो चार छः दो आठ दो दस दो बारह चौदह सोलह और अट्ठारह, यानी कि अजगर का कितना अट्ठारह घंटे का। तो शेडेड पोर्शन जो है आपको उसको काउंट करके आपको आंसर लिखना है, ठीक है। दो दो घंटे का यहाँ पे ये शेड बनाया हुआ है, ठीक है, ये शेडेड पोर्शन जो है आपका यही एक एक पोर्शन दो दो घंटे का, क्योंकि चौबीस घंटे की घड़ी दे रखी है आपको। तो अगर ये क्वेश्चन आ जाता है, ये आपको दिया हुआ होगा और इनमें से कुछ आपसे पूछ लिया जाएगा, तो आपको काउंट करके बताना है कितना है, क्योंकि अगर नहीं किया होगा तो एकदम से पेपर में समझ में नहीं आती ये सब चीज़ें कि कैसे कैसे करनी है। अगर नहीं दिखेगा तो मैं खुद को हाइड ही कर लेती हूँ, चलो ठीक है। ये देखो अब यहाँ पे स्लॉथ से भी क्वेश्चन आता है। ये स्लॉथ है, एक एनिमल है, it look like a bear but it not. अब इस तरीके के क्वेश्चन आप सोचेंगे कैसे आते हैं, भाई ऐसे आते हैं, इसके बारे में स्टेटमेंट दी जाती है चार से पाँच और फिर पूछा जाता है कि ये स्लॉथ के बारे में कौन कौन सी स्टेटमेंट ठीक है या कौन सी गलत है, ठीक है। ये बियर नहीं है, स्लॉथ है। It spend almost seventeen hour a day sleeping while hanging upside down a tree branch. ये कितने घंटे सोता है, सत्रह घंटे उल्टा लटक के सोता है, ठीक है, एक ट्री की ब्रांच से। The sloth eat the leaf of the same tree on which it lives, यानी कि जिस पर ये रहता है उस सेम ट्री के पत्ते खाकर ये अपना गुजारा करता है। It hardly needs anything else, और इसको कुछ नहीं चाहिए होता है। When it has eaten enough leaf from the dead tree it moves to the nearby tree. जब उस ट्री के सारे पत्ते ये खा लेता है तो पास वाले ट्री पे चला जाता है। इसकी जो एज होती है वो फोर्टी ईयर्स की होती है और इतने टाइम में ये ज़्यादा से ज़्यादा कितने आठ पेड़ों पर घूमता है, ठीक है। Once a week it comes down from the tree to relieve itself, यानी कि एक हफ्ते में, पूरा एक हफ्ते में एक बार नीचे उतरता है थोड़ा बहुत अपना फ्रेश वगैरह होने के लिए। बड़ा ही मतलब सूगला किस्म का सा है, मतलब ये जानवर है, ठीक है। तो स्लॉथ है, बियर नहीं है। ये देखेंगे। नेक्स्ट हम देखेंगे टाइगर के बारे में। ये भी आपका आया हुआ क्वेश्चन है। टाइगर के बारे में कुछ स्टेटमेंट्स दी हुई होती हैं और आपको देखनी होती है कौन सी सही है। तो टाइगर की जो विस्क होती है, जो ये इसकी मूछें होती है टाइगर की, आप देखते ही होंगे, ये जो होती है बहुत सेंसिटिव होती है, can sense the movement of the vibration in the air. ये क्या चीज़, जो एक एयर में जो वाइब्रेशन की होती है ना, जो कंपन होती है हवा का, उसको भी पहचान लेते हैं। और ये इसको हेल्प करती किस चीज़ में, जो अंधेरी जगह में जाने के लिए भी, अपने शिकार को अंधेरे में भी ढूंढने के लिए इसकी जो ये मूछें होती है ना, ये इसको हेल्प करती है कि इसका शिकार जो है वो कहाँ पर है, ठीक है, क्योंकि कंपन पहचानती है ना। A tiger sense of hearing is so sharp, ठीक है, that it can make out the difference between the rustling of leaves and the sound of an animal moving on the grass. इसके जो हियरिंग होती है जो टाइगर की वो बहुत ज़्यादा शार्प होती है। ये पहचान लेता है कि पत्तों की जो आवाज़ है वो हवा की वजह से है या फिर कोई टाइग कोई दूसरा जानवर जो है पत्तों के ऊपर चल रहा है, इन दोनों चीज़ों में अंतर पहचान लेता है। भाई एक कोई जानवर पत्तों पे पैर रखे या पत्ते हवा से हिले, इन दोनों चीज़ों में अंतर को पहचान लेता है। The ear of tiger can move in different direction and these help to catch the sound from the all around. इसके जो ईयर्स होते हैं उनकी भी जो सुनने की पावर होती है वो बहुत ज़्यादा तेज होती है, तो ये अलग अलग जगह से साउंड्स को जो है आराम से कैच कर लेता है और इसको पता चल जाता है कि इसका शिकार जो है वो कहाँ पर है। Each tiger has its own area, कुत्तों की तरह ही इनका भी एरिया होता है, ठीक है। और ये किस चीज़ से पहचानते हैं? ये भी यूरिन से ही पहचानते हैं। अगर कोई दूसरा टाइगर इनके एरिया में आता है तो ये डिसाइड करते हैं उसको जगह देनी है या नहीं देनी है, बाकी ये पहचान लेते हैं कि हमारे एरिया का टाइगर ये नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं, नेक्स्ट देख लेते हैं, a tiger can see six times better at night than most of us. हम लोगों से एक टाइगर जो होता है वो छः गुना ज़्यादा देख सकता है, किसमें? रात में छः गुना ज़्यादा देख सकता है। कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ पे काइट, ईगल, वल्चर के बारे में बात की गई है, उनका क्या है, चार गुना ज़्यादा देख सकते हैं इंसानों से। लेकिन यहाँ पर नाइट में, रात में अगर किसी एनिमल के बारे में बात की जा रही है कि वो छः गुना ज़्यादा बेटर देख सकता है, तो वो कौन होगा आपका? टाइगर होगा। Tiger makes different sound for different purpose. Tiger जो होता है वो अलग अलग आवाज़ें निकालता है डिफरेंट पर्पज़ के लिए। भाई अगर वो एंग्री होता है तो उसकी जो घर्राहट होगी वो अलग होगी, गर्जना जो होगी, और अगर वो अपनी टाइग्रेस को बुलाता है तो उसकी आवाज़ जो होगी वो अलग साउंड करेगी, ठीक है। It can also roar और स्नार्ल, यानी कि वो अलग अलग तरीके की आवाज़ें निकालता है। और थ्री किलोमीटर्स दूर से भी टाइगर की आवाज़ जो है वो सुनाई देती है हमें, हम उसको सुन सकते हैं तीन किलोमीटर्स तक। तो ये कुछ स्टेटमेंट्स हैं जो हमेशा आपकी पूछी जाती हैं, ठीक है। इफेक्ट्स बाय द गवर्नमेंट. अब एनिमल्स के बारे में जो इतनी सारी चीज़ें हमने पढ़ी है उसमें बहुत सारे एनिमल्स हैं जो हमारे भाई गायब होते जा रहे हैं। टाइगर्स के बारे में भी है कि टाइगर्स जो होते हैं वो आ, मतलब इनके लिए खतरा है। To protect the animal the government has made some forest as protected area. तो कुछ ऐसे फॉरेस्ट बनाए हैं जो प्रोटेक्टेड एरिया है, जो प्रोटेक्टेड है गवर्नमेंट की तरफ से, जहाँ पे जानवरों को कोई नुकसान नहीं हो सकता है। तो इनमें से एक क्या है, Jim Corbett National Park in Uttarakhand. ये आपका एनसीईआरटी में मेंशन है, तो आपको याद रखना है कि उत्तराखंड में कौन सा पार्क है आपका, जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क कहाँ पर है, उत्तराखंड में है। And Ghana in Bharatpur district of Rajasthan. Ghana कहाँ पर है, राजस्थान में भरतपुर डिस्ट्रिक्ट में है। तो ये दोनों आपको याद रखने हैं जहाँ पे कि एनिमल्स को डिस्ट्रॉय नहीं कर सकते हैं। दो आपकी एनसीईआरटी में मेंशन है, दो आप जरूर याद रखें अगर क्वेश्चन बन जाता है तो, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं एनिमल्स आर इन डेंजर. भाई इतना खतरा है एनिमल्स के ऊपर। The tiger is one of the most alert animal and yet today tiger are in danger. भाई आप देख सकते हैं जो मतलब जो एक इंसान, जो इंसान क्या एक जानवर मतलब पत्तों की और अपने शिकार की कंपन को पहचान सकता है, वो इतना अलर्ट एनिमल है, उसके बावजूद भी वो खतरे में है, ठीक है। तो हम इंसान कितने खतरनाक है सोचिए। Elephant are killed for their tusk. Elephant को किस लिए मारा जाता है, उसके टस्क के लिए मारा जाता है, ठीक है, हाथी दांत के लिए। राइनोसॉर्स को उसके हॉर्न के लिए मारा जाता है, ठीक है।
टाइगर, क्रोकोडाइल और स्नेक्स, इनको उनकी स्किन के लिए इनका शिकार किया जाता है। एक ग्रुप मिल जाए आपको अगर कि स्किन के लिए किन जानवरों को खतरा रहता है तो कौन से रहेंगे? टाइगर, क्रोकोडाइल और स्नेक्स। इन तीनों की स्किन जो है वो इस्तेमाल की जाती है, आप लोग देखते ही होंगे, ठीक है। Musk deer are killed just to make scent from his musk. Musk deer क्या होता है? उसकी कस्तूरी के लिए उसको किल किया जाता है, ठीक है। यहाँ पे देखेंगे जानवरों के बारे में बताया कि इनके सेंसेस जो होते हैं इतने तेज होते हैं, जैसे आपने देखा भाई कुत्ते के देखे आपने, उसके बाद आपने टाइगर के बारे में देखा, इनके सेंसेस इतने तेज होते हैं। तो दिसंबर 2004 की यहाँ पे बात की जा रही है, जब सुनामी आई थी तो अंडमान आइसलैंड के जो लोग थे उनको पहले से पता चल गया था, क्योंकि वहाँ के जो जानवर थे वो इस तरीके से बिहेव करने लगे थे कि उनको पता चल गया था कि कोई खतरा आने वाला है। तो इसका मतलब यहाँ पे बताया गया कि जानवरों को जो है पहले से पता चल जाता है कि कोई खतरा आने वाला है। मछलियाँ जो होती है समुद्र में तूफान आने से पहले इस तरीके से बिहेव करने लगती है कि कोई खतरा आने वाला है। तो अगर पूछ लिया जाए दिसंबर 2005 में कहाँ की बात है ये, तो अंडमान आइसलैंड की बात है, जहाँ पे सुनामी आई थी और जहाँ पे जानवरों को पहले से पता चल गया था, ठीक है। घड़सीसर की बात कर लेते हैं। Gadsisar is a group of 9 lakes, ठीक है। घड़सीसर क्या है, कितने लेक्स का ग्रुप है आपका पूछ लिया जाए तो 9 लेक्स का ग्रुप है आपका, build by king Ghadsi of Jaisalmer about 650 years ago. 650 years ago आपका क्या है ये बनाया गया था। This is an man made lake, बनाई गई है खुद से, ठीक है। It was only source of water for the Jaisalmer city for the olden days. Olden days में अगर पूछ लिया जाए कि जैसलमेर सिटी में ओनली सोर्स ऑफ वाटर क्या था, तो घड़सीसर लेक था आपका, 9 लेक्स का जो आपका समूह है। Some water from the lake soaked into the ground and reach the well and bawadis, जो ये यहीं से इसी लेक से ही आपका जो है ग्राउंड वाटर और इसी से ही आपका कुएं और बावड़ियों वगैरह में पानी जो है वो जाता था पहले। कस्टम रिलेटेड टू वाटर, एक यहाँ पे क्वेश्चन बनता है कि ऐसा कौन सा जगह है जहाँ पे एक जो नई नवेली दुल्हन होती है, जो ब्राइड होती है, उसको स्प्रिंग पे या पॉन्ड पर यानी कि तालाब पर जाकर के पानी से पूजा करनी होती है, तो वो कौन सी जगह की बात की जा रही है नई ब्राइड के बारे में, तो वो उत्तराखंड का ये कस्टम है कि एक नई ब्राइड को तालाब पर जाकर के पूजा करनी होती है। और ये बहुत सारी जगहों पर भी ये कस्टम देखा जाता है कि आप जो घर की जो टैप होती है उसके यहाँ पे पानी से पूजा की जाती है। आपने देखा ही होगा, अभी छठ पूजा गई है जैसे, तो वहाँ भी क्या होते हैं, आ, कोई आपके यहाँ पे जो भी पानी होता है वहाँ पे जा करके पूजा की जाती है। तो पानी से रिलेटेड काफ़ी सारे कस्टम है, यहाँ पे एक मेंशन किया हुआ है उत्तराखंड की ब्राइड के बारे में। बात कर लेते हैं अल बरूनी के बारे में। यहाँ पे अल बरूनी है जिस बंदे के बारे में बात की गई है, क्वेश्चन भी आया हुआ है यहाँ से कि एक ट्रेवलर आया था इंडिया में जिसने इंडिया के पानी के स्टोरिंग के बारे में कि जो हम किस तरीके से पानी स्टोर करते हैं तालाब बना करके, ठीक है, बावड़ी बना करके, उसकी बहुत तारीफ़ की थी उन्होंने अपनी जो उन्होंने एक अपना जो लिखा उन्होंने उसमें। तो उनका नाम क्या था अगर पूछ लिया जाए, कौन सा ऐसा ट्रेवलर था जो इंडिया आया था जिसने पानी के बारे में तारीफ़ की थी, तो अलबरूनी था। कहाँ से आया था अलबरूनी पूछ लिया जाए तो कहाँ से आया था, उज्बेकिस्तान से आया था। ये क्वेश्चन आया हुआ है आपका, अलबरूनी कहाँ से थे, तो उज्बेकिस्तान से थे, ठीक है। इन्होंने नोटिस किया था कि यहाँ के लोग कितने स्किल्ड हैं आपके, पानी को इकट्ठा करने के मामले में या तालाब वगैरह बनाने के मामले में काफ़ी सारी इन्होंने तारीफ़ें कर रखी है कि भाई किस तरीके से वो लोग रॉड को आ, मतलब जो रॉक्स होती हैं, पत्थर होती हैं, उनको पाइल अप करके और उसमें आयरन रॉड लगा करके चबूतरा बना लेते हैं और इस तरीके से पानी को इकट्ठा करते हैं, ठीक है। और there are rows of long staircases going up and down, मतलब क्या जो सीढ़ियाँ होती हैं वो गोइंग अप एंड डाउन, मतलब ऊपर नीचे बनी हुई होती है, जिससे कि क्या होता है आपकी भीड़ इकट्ठी नहीं होती है वहाँ पर। तो ये काफ़ी सारी चीज़ें जो उन्होंने अपने उसमें राइटिंग में लिखी थी अलबरूनी ने। आपको दो क्वेश्चन यहाँ से याद रखने हैं। अलबरूनी जो एक ट्रैवलर थे जो इंडिया आए थे, जिन्होंने पानी के बारे में तारीफ़ की, और दूसरा है ये उज्बेकिस्तान से आए थे, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, ये आपका क्वेश्चन एज इट इज़ आया हुआ है, तीनों स्टेटमेंट दी हुई थी आपकी कि हमारे जो कुएं हैं वो क्यों सूखते जा रहे हैं, well could have dried up because, ये क्वेश्चन एज इट इज़ आया हुआ है। तो इसमें तीन स्टेटमेंट है आपकी, all of the above answer होगा आपका अगर आता है तीनों स्टेटमेंट, कहीं यहाँ वहाँ होगी थोड़ी बहुत तो आपको देखना है। Water is being pumped up from under the ground and with the help of electric motor. भाई वाटर जो है आपका, जो अंडरग्राउंड वाटर होता है उसको इलेक्ट्रिक मोटर से हम लोग खींच लेते हैं, तो कुएं तो सूखेंगे ही, है ना। The lake in which rain water use to collect are no longer there. जो लेक्स होती थी पहले, जो झीलें होती थी जहाँ पे रेन वाटर को यानी बारिश के पानी को इकट्ठा किया जाता था, वो अब बची नहीं है। The soil around trees and parks is now covered with cement. जो आपके पार्क्स के आसपास, जो पेड़ों के आसपास जो एक मिट्टी होती थी उसको भी सीमेंट से ढक दिया गया है। इसकी वजह से क्या है, आपके कुएं सूख रहे हैं, ठीक है। तीन पॉइंट्स है, इलेक्ट्रिक वाटर से हम सारा पानी निकाल लेते हैं, रेन वाटर हमने इकट्ठा करना बंद कर दिया है, और सारी चीज़ें जो सॉइल थी हमारी ट्री और पार्क्स के आसपास में उसको हमने सीमेंट से ढक दिया है। सबको पक्की चीज़ें चाहिए, कच्ची ज़मीन किसी को नहीं चाहिए, ठीक है। तो ये तीन पॉइंट्स है, आप याद रखेंगे। डेड सी के बारे में क्वेश्चन आया हुआ है। डेड सी क्या है आपका? All oceans and seas have salty water. भाई जितने भी आपके सागर महासागर होते हैं सबका पानी खारा होता है, but the saltiest of all is Dead Sea. सबसे ज़्यादा खारी पानी किसका है आपका? डेड सी का, मृत सागर कहते हैं हम इसको। इमेजिन करो कि 300 gram of salt in 1 litre, एक लीटर पानी में 300 ग्राम नमक डाल दिया जाए, इतना खारा होता है डेड सी का पानी, ठीक है। अगर कोई आदमी उसके ऊपर मतलब अगर लेट जाता है पर्सन कोई, तो उसमें डूबेगा नहीं, does not know how to swim, अगर उसको तैरना भी नहीं आता है, she would not drown in the sea, she will float in water, ठीक है। वो इस वाटर में मतलब तैरता रहेगा, ये इतना खारा पानी है, ठीक है। डेड सी के बारे में आपका ये क्वेश्चन आया हुआ है पेपर में, व्हाट इज डेड सी, ठीक है। A sea whose water is poisonous, जिसका पानी जहरीला है। A sea which is saltiest of all oceans and seas, जो सब सागर महासागर में सबसे ज़्यादा खारा है, ठीक है। तो हमें अपना आंसर यही मिल गया है, बाकी दो को पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है। अभी हमने देखा कि जो सबसे ज़्यादा खारा है सभी ओशियंस और इसमें से, तो वो क्या होगा आपका? डेड सी होगा। ये क्वेश्चन इस तरीके से बनते हैं आपके।
डांडी मार्च आपको पता है कि भाई नमक के ऊपर हमारे ऊपर जो बहुत एक कर लगने लग गया था उसके उसमें गांधी जी ने प्रोटेस्ट किया था डांडी 1930 में आपका, ठीक है, ये किया गया था। ये कहाँ था ये सिर्फ इतना देख लीजिए आप, जब हमारे ऊपर नमक के ऊपर कर लगाया गया तो गांधी जी ने इसका विरोध किया कि भाई जो चीज़ हमें प्रकृति ने दी है उसके ऊपर कर भुगतने का कोई मतलब नहीं बनता है, ठीक है। तो इनका गांधी जी की जो यात्रा थी, long walk from Ahmedabad to the Dandi sea shore in Gujarat, यहाँ से यहाँ तक थी आपकी, ठीक है। Do you know how salt is made, एक चीज़ और है, अगर देख सकते हैं इसको बाई चांस आ जाए कि सॉल्ट कैसे बनता है। The sea water is collected in the shallow beds dug in the sand, ठीक है। Water is allowed to dry in the sun, after the water dries the salt the salt remains in the ground. भाई उसको इस तरीके से इकट्ठा किया जाता है, उसके बाद में जो उसका पानी होता है वो उड़ जाता है और सॉल्ट बच जाता है, ठीक है। पूछ लिया जाए बाई चांस क्योंकि एक इंपॉर्टेंट है। डिजीज कॉज बाय मॉस्किटो, यानी कि मच्छरों से फैलने वाली बीमारियां, ये भी क्वेश्चन आया हुआ है। मलेरिया, डेंगू, चिकनगुनिया और एक और कुछ और दिया होगा आपको जो मच्छरों से नहीं होगा, ठीक है। तो मच्छरों से फैलने वाली बीमारी नहीं है या मच्छरों से फैलने वाली बीमारी है, कोई भी क्वेश्चन बन सकता है। आप याद रखेंगे डेंगू, मलेरिया, चिकनगुनिया तीनों आपके एनसीईआरटी में मेंशन है, ठीक है। मलेरिया के बारे में कुछ और चीज़ें यहाँ पे मेंशन है। Malaria spread through female anopheles mosquito, जो फीमेल एनोफिलीज मॉस्किटो होते हैं ना उससे मलेरिया आपका क्या है फैलता है, ठीक है। इसके अलावा malaria is caused by a single celled parasite called Plasmodium. किससे होता है? Single celled parasite called Plasmodium. Plasmodium से आपका मलेरिया मलेरिया जो है वो होता है। Medicine for malaria is made from the bark of cinchona tree. अब ये आपका पूछा गया क्वेश्चन है कि मेडिसिन किससे बनती है मलेरिया के लिए, तो किससे बनती है? सिनकोना ट्री के बार्क से बनती है, ठीक है, छाल से बनती है, सिनकोना ट्री के छाल से मलेरिया की मेडिसिन तैयार की जाती है। Malaria is more common at the end of rainy season, ठीक है, सबसे ज़्यादा किस सीजन में कॉमन होता है? रेनी सीजन में। Soon after it become the stagnant water at various places, क्योंकि रेनी सीजन में क्या होता है, जगह जगह पे बारिश का पानी इकट्ठा हो जाता है, इस वजह से। Therefore it is available advisable to put oil in water to prevent breeding of mosquitoes. अब मॉस्किटो से बचने के लिए पानी के ऊपर जो है तेल डालने की सलाह दी जाती है। क्यों दी जाती है? This reduce the surface tension of water and stop the supply of oxygen which causes mosquito larva to die. जो इसके लिए ये पूछा गया क्वेश्चन है आपका कि पानी पर तेल छिड़कने की सलाह जो है वो क्यों दी जाती है, तो इससे क्या होता है, this reduce the surface tension of water, ठीक है, इससे क्या होता है, ये रिड्यूस हो जाता है आपका, stop the supply of oxygen, oxygen की सप्लाई जो होती है वो बंद हो जाती है। इससे क्या होता है, मॉस्किटो का जो लार्वा होता है वो ज़्यादा दिन तक जिंदा नहीं रह पाता, वो डेड हो जाता है, ठीक है, इसलिए ऑयल छिड़कने की सलाह दी जाती है। मलेरिया के सिम्टम क्या होते हैं, ये भी क्वेश्चन आया हुआ है कि एक बच्चा है उसको फीवर हुआ है चिल्स एंड रिगर के साथ में, मतलब ठंड लग करके उसको कंपकपी के साथ में, और बॉडी में पेन है उसकी, तो उसको कौन सा बीमारी है, कौन सी बीमारी है, वो स्कूल नहीं जा पा रहा बच्चा, उसको कौन सी बीमारी है, क्वेश्चन आया हुआ है। तो ये सिम्टम किस चीज़ के हैं, मलेरिया के हैं आपके।
नेक्स्ट देखते हैं एनीमिया क्या होता है, यानी कि जिसको हम कहते हैं खून की कमी। Anaemia is the condition of less haemoglobin और आयरन इन द ब्लड। जब हमारे बॉडी में खून की या आयरन की कमी हो जाती है तो उसको हम एनीमिया कहते हैं। प्रॉब्लम क्या होती है एनीमिया की वजह से? It affect physical as well mental growth. जिस बच्चे में ये प्रॉब्लम होती है उसको फिजिकली और मेंटल दोनों ग्रोथ में प्रॉब्लम होगी। Children do not grow properly, grow नहीं हो जाते प्रॉपरली, एनर्जी लेवल उनका डाउन रहेगा। अब ये क्वेश्चन आया हुआ है कि कौन कौन से ऐसे फूड हैं जो कि आपके आयरन से रिच होते हैं, भरपूर होते हैं। या फिर एक क्वेश्चन को घुमा करके दूसरे साल ऐसे दिया गया था कि एक बच्ची है जिसको कि हीमोग्लोबिन की कमी है तो उसको कौन से फूड जो है, कौन से वेजिटेबल्स जो है वो डॉक्टर ने सजेस्ट की होंगी या डॉक्टर को सजेस्ट करनी चाहिए या उसको खानी चाहिए। तो आपका जजरी यानी गुड़, आंवला और ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स जो है आपको खानी चाहिए आयरन के लिए। तो तीनों चीज़ें याद रखेंगे, गुड़, आंवला और ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स आपकी, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं अलगाई क्या होती है। Algae are some kind of small plants that grow in water. By chance पूछ लिया जाए, fleas carry germs from one place to another. मक्खियां जो होती है वो एक जगह से दूसरी जगह पर आपके जर्म्स लेके जाती हैं, ठीक है। Fleas carry pathogens on their legs and hair covering their body and transfer them to food और टच सरफेस। वो क्या करती हैं, जो पैथोगन्स होते हैं, रोगजनक होते हैं, उनको अपने लेग्स के थ्रू और अपने हेयर्स के थ्रू जो है हमारी बॉडी पर और हमारे फूड पर इस और जो हमारे जो टचिंग सरफेस होते हैं उसके ऊपर वो ट्रांसफ़र कर देती हैं, ठीक है। जो डिजीज़ होती है मक्खियों की वजह से वो कौन कौन सी होती है? कोलेरा हो गया, सेल्मोनेला हो गया, डाइंस्ट्री हो गया यानी पेचिस हो गया, ट्यूबरकुलोसिस हो गया आपका, और स्टमक से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम्स होती है आपकी वो किसकी वजह से होती है? मक्खियों की वजह से होती है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं क्या है आपका। नेक्स्ट है आपका कालबेलिया। कालबेलिया क्या होते हैं? सपेरा को कहा जाता है कालबेलिया, याद रखेंगे आप। बीन क्या होता है? एक विंड इंस्ट्रूमेंट है, प्ले बाय स्नेक चार्मर्स, जो कि सपेरा के द्वारा बजाने जाने वाला एक हवा से बजाने वाले बजाया जाने वाला एक इंस्ट्रूमेंट है। नाग गुम्फन क्या होता है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आया हुआ भी है। It is kind of design which is used in rangoli. एक रंगोली में यूज होने वाला डिजाइन है, एम्ब्रॉयडरी में यूज होता है, डेकोरेशन में यूज होता है। कहाँ पर? सौराष्ट्र, गुजरात और साउथ इंडिया में, ठीक है। ये आपका कुछ नाग गुम्फन होता है जिसको कि यूज किया जाता है एक रंगोली, एम्ब्रॉयडरी और डेकोरेशन के रूप में Saurashtra, Gujarat and south India में, ठीक है जी। नेक्स्ट देखते हैं, आज ये रिकॉर्डर भी बड़ा परेशान कर रहा है। स्नेक्स आर डेफ. जो स्नेक्स होते हैं आपके वो क्या होते हैं, हम बहरा मानते हैं उनको, डेफ होते हैं। They do not have external ears, they only feel the vibration on the ground, ठीक है। ये भी आपका आया हुआ क्वेश्चन है कि जो स्नेक्स होते हैं उनको जो बीन की आवाज़ है वो क्या सुनाई देती है या किस तरीके से वो बीन के बजने से आ जाते हैं। तो क्या होता है, उनको कुछ सुनाई नहीं देता, बल्कि वो क्या है, बीन की वाइब्रेशन से आते हैं, ठीक है। जो वाइब्रेशन होती है ग्राउंड पर उससे वो लोग आते हैं, ठीक है जी।
नेक्स्ट देखते हैं क्या है, स्नेक्स के बारे में यहाँ पे कुछ और चीज़ें हैं, इनको समझते हैं। आपने देखे होंगे कि बहुत तरीके के जो स्नेक्स होते हैं वो पाए जाते हैं हमारी कंट्री में, लेकिन एक सच्चाई ये है कि उसमें से सिर्फ चार तरह के ही स्नेक्स होते हैं, यानी कि चार ही उसमें से सांप होते हैं, चार किस्में होती हैं सांप की, जो कि क्या होती हैं आपकी जहरीली होती हैं, ठीक है। इतने सारे स्नेक्स में से चार किस्म होती हैं आपकी किस्म जो कि जहरीली होती हैं। उन चार के नाम आपसे पूछ लिए जाएँ तो क्या है भाई, फर्स्ट है आपका कोबरा, ठीक है, जो कि आपका हमारी हिंदी मूवीज़ का फेवरेट सांप होता है कोबरा। उसके बाद आता है डुबोइया, फिर आता है क्रेट और फिर आता है आपका अफाई। ये चार तरीके के सांप होते हैं जो जहरीले होते हैं। टू होलो टीथ होते हैं जो सांप होते हैं, आपने देखा होगा ना मूवीज़ में दिखाते हैं इस तरीके से सांप के काटने पर दो निशान हो जाते हैं, ठीक है। वो क्या होता, किस वजह से होते हैं, क्योंकि जो सांप होता है उसके दो जो होते हैं वो होलो टीथ होते हैं, उसी से वो जो है काटता है और उसी से क्या होता है, पॉइजन जो होता है वो किसी पर्सन की बॉडी में एंटर होता है। जो स्नेक के काटने की जो मेडिसिन होती है वो क्या होती है, आपके स्नेक के ही पॉइजन से बनती है, इसीलिए कहते होंगे शायद कि जहर को जहर काटता है ना, तो स्नेक के पॉइजन से ही उसकी मेडिसिन बनती है। नेक्स्ट देख लेते हैं सम अदर फैक्ट्स क्या होते हैं आपके कि snake charmers identify a snake bite from the marks of the bite. जो मार्क होता है ना ये बाइट का, इसी से जो आपका सपेरा होता है वो पहचान लेता है कि किस सांप ने काटा है किसी इंसान को, ठीक है। ये एक बात होगी आपकी। आज ये रिकॉर्डर बड़ा परेशान कर रहा है। Kalbelia gift snake to their daughters. Kalbelia जो होते हैं, सपेरा जो होते हैं, अपनी डॉटर को गिफ्ट में देते हैं snake. Snake are friend of the farmer. ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि स्नेक्स जो होते हैं फार्मर के फ्रेंड होते हैं। क्यों होते हैं? क्योंकि वो रैट्स को, चूहों को खा जाते हैं। अगर वो नहीं खाएंगे चूहों को तो क्या होगा, रैट क्या करेंगे, सारी जो फसल है वो ख़राब कर देंगे, इसलिए किसानों के फ्रेंड के रूप में देखा जाता है। बीन, रुम्बा और खंजीरी तीन ऐसे इंस्ट्रूमेंट है, ये याद रखेंगे, इस तरीके के ग्रुप्स बड़े आते हैं, ठीक है। बीन, रुम्बा और खंजीरी जो होते हैं वो किससे बनाए जाते हैं इंस्ट्रूमेंट आपके, ड्राइड गॉड, जिसको कि हम लौकी कहते हैं, ठीक है, उससे ये आपके तीनों इंस्ट्रूमेंट बनाए जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग digestion begin in the mouth. Digestion के यहाँ पर है चखने से लेके पचने तक एक चैप्टर है आपका एनसीईआरटी में, वो आपका मुंह से शुरू होता है। और food is mixed with a fluids called saliva. Saliva से हमारा फूड जो होता है वो मिक्स होता है और हमारे जो स्टमक का टेम्परेचर होता है वो कितना होता है, थर्टी डिग्री सेल्सियस होता है। ये आपका पूछा हुआ क्वेश्चन है, कितना होता है, थर्टी डिग्री सेल्सियस हमारे पेट का टेम्परेचर होता है। और senses of taste and smell are interlinked, ठीक है, हमारे जो टेस्ट के और स्मेल के जो सेंसेस होते हैं वो इंटरलिंक होते हैं, इसीलिए जब हमें कोल्ड होता है तो हमारे जो फूड का जो टेस्ट है वो हमें अच्छा नहीं लगता, स्वाद अच्छा नहीं लगता। तो अगर पूछ लिया जाए कि कोल्ड में ऐसा क्यों होता है, तो इसलिए होता है क्योंकि हमारे जो टेस्ट है और स्मेल है वो दोनों सेंसेस हमारे इंटरलिंक होते हैं, ठीक है। The juice in our body is acidic, ये भी आपका पूछा हुआ क्वेश्चन है कि हमारी बॉडी में जो जूस होता है उसकी प्रकृति क्या होती है, उसका नेचर क्या होता है, तो क्या होता है आपका एसिडिक नेचर का होता है वो। नेक्स्ट देख लेते हैं क्या है आप।
नेक्स्ट है आपका कालाहांडी उड़ीसा के बारे में यहाँ पे बात की जा रही है कि जो राइस है वो सबसे ज़्यादा आपका कालाहांडी में होता है। ये रिकॉर्डर तो आज बड़ा परेशान कर रहे हैं भाई, ठीक है। Most rice grows in Kalahandi district. Kalahandi district में आपका जो है सबसे ज़्यादा राइस होता है और उसके बावजूद भी यहाँ पे बात कर रहे हैं कि यहाँ पे बहुत सारे जो हैं पुअर पीपल है, बल्कि जबकि यहाँ पर बहुत सारे राइस को जो है अदर स्टेट्स में भेजा जाता है, फिर भी यहाँ पे बहुत गरीबी है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं अत्रेयापुरम टाउन कहाँ पर है आपका, आंध्र प्रदेश में। ए से अत्रेयापुरम, ए से आंध्र प्रदेश, याद रख सकते हैं आप इसको, ठीक है। मामिडी तंड्रा यानी आम पापड़, पिकल के बारे में बात करेंगे। मामिडी तंड्रा क्या होते हैं, आम पापड़ जो होते हैं वो कितने वीक्स में तैयार हो जाता है आपका, फोर वीक्स में आपका क्या हो जाता है, तैयार हो जाता है, एनसीईआरटी कहती है, बाकी जो मर्जी कोई कुछ कहे हमें मतलब नहीं है, ठीक है। मसलिन क्लॉथ जो होता है वो यूज़ होता है strain the mango pulp. Mango pulp को स्ट्रेन करने के लिए क्या यूज़ होता है, मसलिन क्लॉथ यूज़ होता है। किस लिए, ताकि उसके फाइबर्स को रिमूव किया जा सके। पूछ लिया जाए मसलिन क्लॉथ किस लिए यूज़ होता है, तो मैंगो पल्प को स्ट्रेन करने के लिए, उसके फाइबर को रिमूव करने के लिए, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं अचार के बारे में बात की जा रही है कि अगर पूछ लिया जाए कि भाई मैंगो को एक लंबे टाइम तक अगर हमें प्रिजर्व करके रखना है तो क्या तरीका है, भाई अचार बना लो उसका, हमारी मम्मियाँ बनाती हैं, है ना। Glass jars and bottle are dried well in the sun before filling them with pickle. क्यों उनको जो है ग्लास जार को ड्राई करना चाहिए अच्छे से पिकल भरने से पहले, ताकि उनका जो मॉइस्चर है इन डिब्बों का वो कम्प्लीटली निकल जाए और हमारा हमारा जो अचार है वो जल्दी से ख़राब ना हो, इसके लिए इनको धूप में सुखाया जाता है। फिर देख लेते हैं कुछ फूड आइटम्स और उनको प्रिजर्व करने का मेथड मैच करना है हमें, ठीक है। तो मिल्क को क्या कर सकते हैं हम, बॉईल करके रख सकते हैं। कुक्ड जो राइस है उनको हम एक बाउल में रख करके उसको keep the bowl in a container with some water, उस किसी कंटेनर में रख दो पानी भर करके उसमें, ठीक है। ग्रीन जो आपका कोरिएंडर होता है, धनिया होता है, उसको हम रैप कर देंगे डैम्प क्लॉथ में, ठीक है, ज़्यादा टाइम तक रखने के लिए। ऑनियन और गार्लिक आपने अपने घरों में भी देखा होगा कि वो ड्राई ओपन प्लेस में रखे जाते हैं, ठीक है जी। ये बात होगी एक, क्योंकि मैचिंग वाले भी बहुत आते हैं आपके। नेक्स्ट देखते हैं क्या है आपका। नेक्स्ट है आपका अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी बुक, यहाँ पे दिया गया लार्जेस्ट सीड जो है वो आपका मैंगो है और आपका स्मॉलेस्ट सीड क्या है आपका क्यूमिन सीड है, अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी बुक, ठीक है। बाकी जगह आपको कुछ और भी मिल सकता है। सीड्स आर स्प्रेड बाय, भाई हमने देखा होगा बहुत सारी जगहों पे जहाँ पे आप बीज नहीं भी डालते हैं वहाँ पे भी पौधे उगे हुए हैं, तो बीज जो है वो किस तरीके से स्प्रेड होते हैं एक दूसरी जगह पर, तो बर्ड्स और एनिमल्स के थ्रू, ठीक है, ह्यूमंस के थ्रू, विंड के थ्रू यानी कि हवा से जाते हैं, वाटर से भी चले जाते हैं। सीड्स को मॉइस्चर और एयर चाहिए होती है स्प्राउट के लिए, ठीक है। इसके बाद में एक ही काफ़ी इंपॉर्टेंट टर्म है आपकी, क्वेश्चन है, ठीक है, नेपेंथनीज।
नेपेंथीज के बारे में। ये एक ऐसा प्लांट है आपका जो कि क्या करता है, ट्रैप करता है, शिकार करता है। किसका खाता है शिकार करके, यानी कि आपका मेंढक को, कीड़ों को और यानी माउस को भी खा जाता है, चूहों को भी खा जाता है शिकार करके। अब ये जो है आपका, ये इस तरीके का प्लांट जो है मिलता कहाँ पे है, it is found in Australia, Indonesia. और हमारे इंडिया में बात की जाए तो कहाँ पे मिलता है ये, मेघालय में मिलता है। ये क्वेश्चन आया हुआ है आपका। पिचर के जैसी इसकी शेप होती है and the mouth is covered by a leaf. एक माउथ uh, जो होता है लीफ से कवर्ड होता है। The plant has special smell that attract insect on it. एक स्पेशल टाइप की स्मेल होती है इसके अंदर में जो कि कीड़ों को क्या करती है, अट्रैक्ट करती है अपनी तरफ। कीड़ा क्या करता है, इसके मुंह पर आकर के बैठ जाता है, यहाँ पे लैंड होता है वो, और ये क्या करता है उसको ट्रैप कर लेता है और उसको बाहर जाने नहीं देता है। ठीक है, तो ये कुछ स्टेटमेंट्स हैं नेपेंथीज के बारे में, ये आपको याद रखनी है। ये स्टेटमेंट भी पूछी जाती है। एक स्टेटमेंट यहाँ पे दी गई थी EVs के पेपर में कि भाई इसमें से एक आ, वो आता है, एक म्यूज़िक की आवाज़ आती है, मंद मंद सा इसमें से म्यूज़िक आता है। तो ऐसा कुछ नहीं है, इसमें से एक स्मेल आती है जिससे कि इंसेक्ट इसके ऊपर आके बैठते हैं। ठीक है, क्वेश्चन इस तरीके से आया हुआ है इसमें से कि नेपेंथीज एक पौधा है आपका जो कि मेंढक, कीड़े, यहाँ तक कि चूहों को भी खा जाता है। तो हमारे देश में ये पौधा कहाँ पाया जाता है, तो कहाँ पाया जाता है, ये मेघालय में पाया जाता है। इसके अलावा तीन चार स्टेटमेंट आई हुई है इसके बारे में, वो भी एक क्वेश्चन है, तो वो हमने किया है ऑलरेडी जब हमने प्रैक्टिस सेशंस किए थे उसमें क्वेश्चंस वाली वीडियो में आप देख सकते हैं। वेलक्रो के बारे में बात कर लेते हैं, 1948 की बात है ये। जॉर्ज मेस्ट्रल है आपका, ये क्या करते हैं, अपने कुत्ते के साथ में बाहर जाते हैं वॉक पर, और ये घर आते हैं तो देखते हैं कि इनकी इनके खुद के क्लॉथ्स पर और इसके कुत्ते के जो फर है उसके ऊपर कुछ स्टिक किया हुआ है, कुछ बीज है जो चिपके हुए हैं। ठीक है, so he observe that seed under a microscope. Microscope में जब उनको देखता है तो ये देखता है कि उन सीड्स में कुछ टिनी हुक्स है, यानी कि टाइनी हुक्स है, कुछ कुछ छोटे छोटे हुक्स हैं जिसकी वजह से क्या है वो स्टक हो गए हैं हमारे कपड़ों पर। तब इनको वहाँ से एक आइडिया आता है वेलक्रो बनाने के बारे में। तो आपने ये वाले इस तरीके के अपने सैंडल पहने भी होंगे कि जो चर चर करके आवाज़ होती दोनों तरफ से चिपक जाते हैं। तो ये एक मटेरियल है similar tiny hook that would stick. ठीक है, तो वेलक्रो इसी से इन्होंने बनाया है, जो कहाँ पे काम आता है, क्लॉथ्स में काम आता है, शूज़ में, बैग्स में, बेल्ट्स में और मैनी मोर थिंग्स, बहुत सारी चीज़ों में काम आता है ये। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं क्या है आपका हु केम फ्रॉम वेयर, यानी कि कौन सी चीज़ें कहाँ से आई है। भाई आपने देखा ना, बीज जो होते हैं आपके, तो वो एक जगह से दूसरी जगह पर ट्रेवल करते हैं। ठीक है, तो अब हम देखते हैं बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे वेजिटेबल्स हम खाते हैं, ज़रूरी नहीं है वो सारे के सारे हमारे यहाँ पे पैदा होते हैं, वो बहुत सारी चीज़ें बाहर से लाई जाती हैं, बहुत सारी चीज़ें हमारे यहाँ से बाहर जाती हैं। तो साउथ अमेरिका से बात की जाए अगर, तो साउथ अमेरिका से कौन कौन सी चीज़ें आई हैं, टोमेटो, पोटैटो और ग्रीन चिली, तीन चीज़ें आप याद रखेंगे साउथ अमेरिका से आई हुई है आपकी ये। ठीक है, टोमेटो, पोटैटो और ग्रीन चिली। ठीक है, यूरोप से आपकी पी और कैबेज आई है।
अफ्रीका से आपका कॉफ़ी बीन और लेडी फिंगर, जो भिंडी है और कॉफ़ी बीन है वो आपका अफ्रीका से लाया गया है। इसके अलावा ये हमारे सारे देसी ऑरेंज हो गया, आम हो गया, मतलब ठीक है, और बनाना हो गया, मेथी हो गया, पालक हो गया, ब्रिंजल हो गया आपका, ठीक है, ब्रिंजल हो गया, रेडिश हो गया, सारे कहाँ से हैं? इंडिया से हैं आपके सारे के सारे हमारे देसी है, ठीक है। बचेंद्री पाल के बारे में स्टेटमेंट हमेशा पूछा जाता है, दो तीन बार शायद क्वेश्चन आया है यहाँ से बचेंद्री पाल के बारे में, कई स्टेटमेंट दे देंगे, पूछेंगे आपसे। एक बचेंद्री पाल है और एक और भी है जिसके बारे में क्वेश्चन आता है, आगे डिस्कस करेंगे। Bachendri Pal was the first Indian woman and first woman in the world to reach the peak of Mount Everest, ठीक है, याद रखेंगे आप, फर्स्ट इंडियन वुमन है आपकी ये and fifth woman in the world, ठीक है, इंडिया में फर्स्ट और वर्ल्ड में फिफ्थ है जो कि माउंट एवरेस्ट की पीक पर पहुंचे थे, ठीक है जी। नेक्स्ट है Bachendri grew up in Nakori village in the Garhwal area of Uttarakhand, ठीक है, गढ़वाल एरिया उत्तराखंड में ये नाकोरी विलेज में जो है ये ग्रो अप हुई है, यानी कि बड़ी हुई है। दोनों चीज़ें आप याद रखेंगे बचेंद्री पाल के बारे में, ये स्टेटमेंट्स बहुत पूछी जाती है। When she grew older she join Nehru Institute of Mountaineering Uttarkashi, ठीक है, इन्होंने नेहरू इंस्टीट्यूट ज्वाइन किया उत्तरकाशी का। Her guide was Brigadier Gyan Singh, इनके गाइड का नाम था brigadier Gyan Singh. She summited Everest on, कब एवरेस्ट सबमिट किया इन्होंने? ट्वेंटी थर्ड मई 1984 को। कब किया? 23 मई 1984 को इन्होंने एवरेस्ट सबमिट किया, ठीक है जी। कुछ चीज़ें और हैं इनके बारे में। It was seven minute past one o'clock in the afternoon twenty third मई को बचेंद्री पाल ने stepped on to the peak of eighty nine hundred metre high, ठीक है, इतने जो ऊंचाई पर आपका माउंट एवरेस्ट इन्होंने क्या किया, सबमिट किया। She spend forty three minute on the highest peak in the world. कितने टाइम स्पेंड किया इन्होंने वहां पर? 43 मिनट स्पेंड किया। Mount Everest is also called Sagarmatha in Nepal, आया हुआ क्वेश्चन है। माउंट एवरेस्ट को नेपाल में क्या कहते हैं? सागरमाथा कहते हैं। There is no space for two people to stand on the top at the same time. Mount Everest पर दो बंदे जो है खड़े नहीं हो सकते, इतना स्पेस वहां पर। नेक्स्ट देख लेते हैं रॉक क्लाइंबिंग के बारे में। रॉक क्लाइंबिंग क्या है आपका? ठेकला विलेज के बारे में बात की गई यहाँ पे। It was at height of sixteen hundred metre in, कहाँ पर है आपका ये? जलवर राजस्थान में है आपका ये ठेकला विलेज जो है। Keep your body at angle of कितना? 90 डिग्री के एंगल पे होनी चाहिए जब आप रॉक क्लाइंबिंग करते हैं तब, ठीक है। पूछ लिया जाए बाई चांस तो पता होना चाहिए। Keep your back straight, don't bend. आपकी जो बैक होती है वो इस तरीके से स्ट्रेट होनी चाहिए, ठीक है, जब आप रॉक क्लाइंबिंग करते हैं 90 डिग्री का एंगल आपका बनना चाहिए। रैपलिंग क्या होता है? Using the rope in special way to come down to the mountain is called rappelling. भाई एक स्पेशल वे में देखा होगा ना आपने, इस तरीके से रस्सी पकड़ के और कुछ लोग ऐसे करके उतरते हैं माउंटेन से रस्सी के थ्रू, तो उसको बोलते हैं रैपलिंग, ठीक है।
अगर क्वेश्चन आ जाता है इस टर्म से तो आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट है आपका गोलकोंडा फोर्ट जो कि आपका हैदराबाद में है। Golconda is situated in Hyderabad district of Telangana, ठीक है। It was written outside the Qutb Shahi Sultan rule here one after another from 1518 to 1687। 1518 से लेकर के 1687 तक यहाँ पर कुतुब शाही सुल्तानों ने रूल किया है। Golconda fort was the first built by Kakatiya dynasty. ये क्वेश्चन आया हुआ है कि गोलकोंडा फोर्ट जो है वो सबसे पहले किसने आपका बनाया, काकतीय डायनेस्टी ने बनाया था, ठीक है जी। नेक्स्ट देख लेते हैं हम लोग, Golconda fort is build on a granite hill that is 12 metre high, ठीक है, 12 मीटर की ऊंचाई पर है। On the map the distance between Bala Hisar and Fateh Darwaza at 8 centimetre on the ground the distance between two would be 880 metre. जो आपका देखेंगे बाला हिसार और फतेह दरवाज़ा के बीच में मैप में डिस्टेंस है 8 सेंटीमीटर और ग्राउंड पे डिस्टेंस है आपका 880 मीटर्स का, ठीक है। पूछ लिया जाए अगर आपसे बाई चांस तो कुछ ये स्टेटमेंट्स बहुत आती है क्योंकि, ठीक है। Basin is a structure projecting outside from the fort wall. Basin कुछ होता है आपका जो गोलकोंडा फोर्ट में बने हुए रहते हैं, कुछ स्ट्रक्चर होते हैं इस तरीके जो फोर्ट वॉल से बाहर की तरफ बने हुए होते हैं। उससे करते क्या है, देखिए outer wall of this fort has 87 basins. कितने हैं? 87 बेसिन्स है गोलकोंडा फोर्ट में आपके, ठीक है। There are 9 gates on the outer wall of the fort. ये तीन चार स्टेटमेंट अगर आपको गोलकोंडा फोर्ट के बारे में दे दी जाए तो आपको पता होना चाहिए कौन सी सही है कौन सी सही नहीं है। It was difficult for the Aurangzeb's army to attack the fort because of strong thick wall along with there was long deep ditch, ठीक है। औरंगजेब ने जब इस पर हमला किया था गोलकोंडा फोर्ट पर तो उसके लिए उसकी आर्मी के लिए अंदर घुसना तक मतलब आ, मुहाल हो गया था इसके स्ट्रॉन्ग वॉल्स की वजह से। इतनी यहाँ पर अच्छी वो है, ठीक है, सिक्योरिटी है मतलब वॉल्स की। ओफो, एक यहाँ पे इंपॉर्टेंट लाइन और है आपकी इसी चैप्टर में कि ब्रॉन्ज जो है is a mixture of two metal. कौन कौन से आपके? कॉपर और टीन। ये क्वेश्चन आपका पूछा गया है EVs के पेपर में कि bronze is a mixture of two metal, these two metals are. देखिए आप एनसीईआरटी को देखो और अपने क्वेश्चंस को देखो, Ctet वालों को किस तरीके से एज it is उठ के आए हुए हैं। कांसा दो धातुओं का मिश्रण है, कौन कौन से? अभी अभी हमने पढ़ा, देखिए कौन कौन से हैं, कॉपर और टीन। ये आपका एनसीईआरटी का स्टेटमेंट है और ये आपका क्वेश्चन है, देख लो अब इससे ईजी और क्या होगा, ठीक है। तो कॉपर और टीन, इसीलिए मैं बोलती हूँ आपको कि हमेशा एनसीईआरटी पढ़ा करो, एनसीईआरटी से बाहर कुछ नहीं आएगा आपका Ctet में, ठीक है जी। सुनीता विलियम्स के बारे में कुछ चीज़ें देख लेते हैं। Sunita Le Williams is an American astronaut. कौन है? अमेरिकन एस्ट्रोनॉट है। एक ज़रूर क्वेश्चन आता है आपका इन सबके स्टेटमेंट से, कोई भी एक बंदा उठा लेंगे और उसके बारे में कई स्टेटमेंट दे देंगे। She was born on 19 September 1965, Euclid Ohio United State में जन्म हुआ उनका। She has spend almost 322 days in space. कितने दिन उन्होंने बिताए? 322 मोटा मोटा हम बोल सकते हैं, और 321 दिन 17 घंटे और 15 मिनट टोटल ये कह सकते हैं हम लोग, ठीक है। She went 360 kilometres away from the earth in the spaceship. कितने किलोमीटर? 360 किलोमीटर दूर गए थे वो धरती से, ठीक है। She came to India to fulfil Kalpana Chawla's dream. किसका ड्रीम को फुलफिल करने के लिए आई थी वो इंडिया? कल्पना चावला के ड्रीम को फुलफिल करने के लिए आई थी, ठीक है। She wanted to become a school teacher. क्या बनना चाहती थी? स्कूल टीचर बनना चाहती थी। क्यों? ताकि वो बच्चों को समझा सके कि जो हमारी साइंस और मैथ है वो किस तरीके से क्लोजली हमारी लाइफ के साथ में लिंक करते हैं, ठीक है। ग्रेविटेशनल फोर्स के बारे में इसमें बात की गई है इस चैप्टर में, तो देख लेते हैं थोड़ा सा। देखो, pull of earth is called gravity, सबको पता है। Sunita's hair kept standing because there was no gravitational pull in space cart. ये क्वेश्चन आया हुआ है कि सुनीता के जो बाल थे, हेयर्स थे, वो वहाँ पर जो है स्पेस कार्ट में बिल्कुल खड़े क्यों थे? क्योंकि वहाँ पर कोई भी ग्रेविटेशनल फोर्स जो था वो नहीं था उस स्पेस कार्ट में, स्पेस क्राफ्ट में, इसलिए थे, ठीक है। एक इंटरेस्टिंग बुक है टीचर्स के बारे में अगर पढ़ना चाहें तो, तो how we found the earth is round by Isaac Asimov Longman के बारे में ये बुक है, एक दी हुई है। बाय चांस अगर आ जाता है क्वेश्चन तो, बाकी इससे लगता नहीं है कि आएगा क्वेश्चन इस तरीके का, पूछा नहीं जाता, ठीक है। तो ये हमारा डिस्कशन था जिसमें कि मैंने कोशिश की है कि ज़्यादा से ज़्यादा पॉइंट्स आपके कवर हो जाएं, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो में हम इस EVS की जो Ncert है उसको कंप्लीट कर लेंगे, या फिर मैक्स टू मैक्स एक वीडियो और आएगी आपकी कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। अब इस वीडियो को मतलब सबके साथ में, अपने फ्रेंड्स के साथ में अच्छे से शेयर कर देना, खुद अकेले के लिए मत देखना प्लीज़, ठीक है। तो thank you, keep learning, keep supporting and keep sharing.